स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Azad education hub में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का मैथ, जो कि एनसीईआरटी पैटर्न पे आधारित है, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे, जिसका मैथ का जो हमारा सिलेबस है ये इस पे लिखा हुआ है, जिसका पहला चैप्टर है वास्तविक संख्याएं, दूसरा बहुपद, दो चर वाले रैखिक समीकरण, युग्म, द्विघात समीकरण, समांतर श्रेणी, त्रिभुज, निर्देशांक ज्यामिति, त्रिकोणमिति का परिचय, त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, वृत्त रचनाएं, वृत्त से वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, सांख्यिकी और प्रायिकता। चूंकि पिछले दो सालों से कोरोना में लॉकडाउन में जो था, क्या था, हमारा 30% सिलेबस काट दिया गया था। क्या किया गया था? 30% सिलेबस काट दिया गया था, जिसमें जो है आपका बहुपद नहीं था और आपका समांतर श्रेणी नहीं था। ऐसे तमाम कई जगह से जो है छोटे छोटे पार्ट काटे गए थे। लेकिन इस बार जो आप 2023 में परीक्षा देने वाले हैं, जो भी स्टूडेंट क्लास टेंथ में 2023 की वर्ष में 2023 वर्ष में परीक्षा देने वाले हैं, उनके लिए ये आपका पूरा सिलेबस 100% है, जिसमें आपको जो है 30% काटा नहीं गया है, ये पूरा आपको सिलेबस पढ़ना है। इस पूरे सिलेबस में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे वास्तविक संख्याएं। इसके बाद से बारी बारी से जो है एक एक चैप्टर हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आइए हम जानते हैं वास्तविक संख्याओं के बारे में। बाकी जो अगर आप लेना चाहें तो ये आपका सिलेबस है। सिलेबस का जो है चैप्टर का आपका जो है क्या है हमारा पूरा नाम लिखा हुआ है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब हम लोग जो है तो पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, वास्तविक संख्याएं। जानते हैं वास्तविक संख्या के बारे में, वास्तविक संख्या क्या होती है। वास्तविक संख्या जानने से पहले थोड़ा सा हम कुछ नंबर सिस्टम के बारे में जान लेते हैं। जो हमारे नंबर्स होते हैं, जैसे प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, ये जो भी हमारे जो है नंबर हैं, इसके बारे में जानते हैं कि ये सब नंबर क्या होता है। ये सब आप लोग कक्षा नाइन्थ में पढ़े होंगे, लेकिन इसको जो है हल्के हम दो मिनट में सारा इसको हम समझ लेते हैं थोड़ा थोड़ा करके। जैसे हमारा प्राकृतिक संख्याएँ क्या होता है, प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं? प्राकृतिक संख्या natural natural number. Natural number क्या होता है? हमारे जो भी काउंटिंग की नंबर होती हैं, जैसे हमारा क्या हुआ, एक दो तीन चार पाँच डॉट डॉट इनफाइनाइट टाइम तक, ठीक है। हमारा जो है गिनती की जो भी संख्याएं होती हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच, हम जहाँ तक गिन लें, ठीक है, वो हमारा क्या होता है, नेचुरल नंबर होता है, प्राकृतिक संख्या होता है। समझ रहे हैं आप लोग? आप लोग इसको पहले भी पढ़े होंगे, कक्षा छः सात आठ में भी पढ़े होंगे और नाइन्थ में भी आपका है ये, ठीक है। अब हम जानते हैं पूर्ण संख्या के बारे में। प्राकृतिक संख्या में हम शून्य को ऐड कर दें, क्या कर दें, शून्य को ऐड कर दें। जैसे ये हमारा जो है शून्य प्लस प्राकृतिक संख्याएं, शून्य प्लस प्राकृतिक संख्याएं। अब शून्य प्लस प्राकृतिक संख्याएं का मतलब ये नहीं कि zero plus one, zero plus two, नहीं, ऐसा नहीं। मेरे कहने का मतलब ये है कि शून्य के साथ जैसे हमारा जो भी प्राकृतिक संख्या क्या है, one two three four five six ऐसे डॉट डॉट सो ऑन, ठीक है। इसके पहले क्या हो जाए, जीरो, यानी अगर जीरो भी इसमें इंक्लूड हो जाए, प्राकृतिक संख्या में अगर जीरो इंक्लूड कर दें, जोड़ लें, तो हमारा क्या हो जाएगा, वो पूर्ण संख्या हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पूर्ण संख्या हो जाएगा। प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या में कितना अंतर है, केवल हमारा शून्य का अंतर है। और इसको हम कहें कि सभी पूर्ण संख्याएं, सभी पूर्ण संख्याएं हमारी क्या होती हैं, प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। क्या यह बात सही है? सभी ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कर रहा हूँ। सभी पूर्ण संख्याएं हमारी प्राकृतिक संख्या होती है, क्या यह सही है? नहीं। अच्छा, आप नाइन्थ में पढ़े होंगे, नहीं। क्यों? क्योंकि शून्य हमारी एक ऐसी पूर्ण संख्या है जो प्राकृतिक संख्या नहीं है। इसका रिवर्स अगर उल्टा हम बोलें, जैसे सभी प्राकृतिक संख्याएं, सभी प्राकृतिक संख्या क्या है, पूर्ण संख्या है, तो सही बात है। हमारा एक भी पूर्ण संख्या, दो भी है, तीन भी है, चार भी है, कुछ भी ले लीजिए, ये हमारी सारी क्या हो जाएंगी, पूर्ण संख्या में समाहित हो जाएंगी। तो हम कह सकते हैं कि सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्या होती हैं, जबकि सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं होती है। ठीक है, चलिए अब हम जानते हैं पूर्णांक के बारे में। किसके बारे में? पूर्णांक के बारे में। हमारा जो है, जो भी हम प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या पढ़े हैं, प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या पढ़े हैं, इसको हम माइनस से यानी निगेटिव से लेकर पॉजिटिव तक चले जाएं। जैसे मान लीजिए ये हमारा इनफाइनाइट टाइम तक है, वैसे इनफाइनाइट टाइम से हम ले लें minus six, minus five, minus four, minus three, ऐसे डॉट डॉट करके फिर जो है इसमें जीरो को भी इंक्लूड करेंगे, इसमें हम जीरो को भी लेंगे, जीरो, फिर जो है one two three dot dot, फिर हमारा ये पॉजिटिव, यानी माइनस इनफाइनाइट से लेकर के प्लस इनफाइनाइट तक का जो भी हमारा नंबर होता है क्या होता है, हमारा पूर्णांक होता है, इंटीजर होता है। इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, इंटीजर। इंटीजर क्या बोलते हैं, इंटीजर। यानी जितने भी हमारी काउंटिंग के नंबर हैं उसको हम निगेटिव से लेना चालू कर दें, यानी माइनस इनफाइनाइट से लेकर के प्लस इनफाइनाइट तक जाएं जीरो सहित, तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा वो पूर्णांक हो जाएगा। जीरो क्या होता है, क्या उसको हम पॉजिटिव संख्या बोलेंगे कि निगेटिव संख्या बोलेंगे? शून्य हमारा पॉजिटिव है या निगेटिव है? तो इसके बारे में आपको बताते हैं। शून्य हमारा क्या है, उदासीन है। क्या है, उदासीन है। शून्य हमारा क्या है, उदासीन है। शून्य न तो पॉजिटिव है और न ही निगेटिव है। शून्य एक हमारा उदासीन नंबर है। क्या है, उदासीन नंबर है। चलिए अब हम आपको बताते हैं सम संख्या के बारे में, इवन नंबर। सम संख्या के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा पिछले कक्षाओं में। सम संख्या क्या होता है, ऐसी संख्याएं जो हमारी क्या हो जाए, दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाए, दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाए। उसके बाद जो है जैसे हमारा हो जाए दो चार छः आठ दस बारह, ऐसे डॉट डॉट, ऐसी संख्याएं जो दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाएं हमारी क्या होती हैं, सम संख्या होती है। अब ऐसा नहीं है कि दो से विभाजित हो रहा है और चार से विभाजित हो जाए तो हमारा सम संख्या नहीं होगा, ठीक है। हमको उससे मतलब नहीं है, हमको केवल दो से देखना है। अगर दो से विभाजित होती है तो हमारी संख्या क्या है, सम संख्या है। स्टार्टिंग से हमारा सबसे छोटा सम संख्या क्या है, दो।
सबसे छोटा सम संख्या क्या है? दो। ठीक है, अगर जो है जैसे आप लोग पीछे पढ़े होंगे सम संख्या के बारे में कि अगर इकाई के स्थान पे जीरो दो चार छः आठ होता है तो हमारी क्या होती है, दो से विभाज्य हो जाती है। अगर जो है हमारे ये जीरो दो चार छः आठ जो स्टार्टिंग का नंबर है, ठीक है, ये दो चार छः आठ है, इसके अंदर जो है जीरो अगर ले लेते हैं, यानी ये पांच संख्याएं किसी भी संख्या के इकाई के स्थान पर होती हैं तो दो से विभाजित हो जाता है। लेकिन इसमें अगर हम सम संख्या स्टार्ट करना हो, हमारा अगर कोई बोले कि पहला, पहला इवेंट नंबर क्या होता है, तो आप क्या बताएंगे? दो, ना कि जीरो। ठीक है, हमारा पहला इवेंट नंबर क्या होता है? दो होता है। चलिए अब जानते हैं विषम संख्याओं के बारे में। विषम संख्या ऑड नंबर, विषम संख्या क्या होता है? विषम संख्याएं वे संख्या होती हैं जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होती हैं। जैसे हमारा हो गया एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ऐसे सो ऑन। ठीक है, मतलब जो दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होगी वही हमारी क्या होगी? विषम संख्याएं होंगी। सीधी सी बात है, जो हमारा सम संख्या नहीं होगा विषम होगा, और सम संख्या कौन होगा? जो दो से विभाज्य होगा, जो दो से विभाज्य नहीं होगा क्या होगा? हमारा विषम संख्या होगा। समझ रहे हैं? चलिए आगे बढ़ते हैं। भाज्य संख्याएं। भाज्य संख्याएं क्या होती हैं? ऐसी संख्याएं जो भाज्य से पहले हम अभाज्य समझते हैं। क्या समझते हैं? अभाज्य समझते हैं। पहले अभाज्य समझाते हैं फिर भाज्य समझाते हैं। अभाज्य संख्या क्या होती हैं? ऐसी संख्याएं जो एक तथा स्वयं को छोड़कर, किसको? एक तथा स्वयं को छोड़कर अन्य किसी भी संख्या से विभाजित न हो, वे संख्याएं हमारी क्या होती हैं? भाज्य सं-, अभाज्य संख्या होती हैं। सॉरी, क्या होती हैं? अभाज्य संख्या। जैसे, जैसे आपको हम बताते हैं, मान लीजिए सात, सात किसी संख्या से विभाजित होगा? नहीं होगा। या तो सात से ही कटेगा, नहीं तो एक से कटेगा। हमारी जो है अभाज्य संख्या है, या तो सात से कटेगा नहीं तो एक से कटेगा। वैसे ही मान लीजिए हम ले लेते हैं ग्यारह, फिर तेरह, फिर उन्नीस, ऐसे जो है हमारी जितनी भी संख्याएं हैं वो हमारी क्या है? ये अभाज्य संख्या है। मतलब ये कि ये एक और स्वयं को छोड़कर अन्य किसी भी संख्या से विभाजित नहीं होगी, ये हमारी क्या हो जाएगी? अभाज्य संख्या। अब आइए हम समझते हैं भाज्य संख्या के बारे में। क्या समझते हैं? भाज्य संख्या के बारे में, यानी ऐसी संख्याएं जो एक और स्वयं को छोड़कर अन्य किसी भी संख्या से विभाजित हो, अन्य किसी भी एक भी संख्या से विभाजित हो जाती है तो हमारी भाज्य संख्या हो जाएगी। जैसे हमारे मान लीजिए चार, क्या हो गया? चार। चार को अगर हम काटें तो ये दो से भी कट जाएगा, एक से भी कट जाएगा और चार से भी कट जाएगा। तो एक तो ये तो स्वयं हो गया एक संख्या, और एक जो है ये हो गया एक। इन दोनों को छोड़ के अन्य किसी संख्या से विभाजित हो रही है कि नहीं हो रही है? हो रही है। इसका मतलब हमारा क्या है? ये भाज्य संख्या है। अगर हम ले लें दस, दस एक से भी कट जाएगा और दस से भी कट जाएगा। इन दोनों को छोड़ के अन्य किसी संख्या से देखते हैं विभाजित होता है कि नहीं, तो ये दो से भी विभाजित हो जाएगा और पांच से भी विभाजित हो जाएगा। तो ये हमारी क्या हो जाएगी? हमारी भाज्य संख्या हो जाएंगी, कंपोजिट नंबर हो जाएंगी। ठीक है, अगर आप लोगों से हम पूछें, अगर आप लोगों से हम पूछें कि सबसे, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है या सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या होती है, आपसे पूछें कि सबसे छोटी, सबसे छोटी भाज्य संख्या। आपसे पूछेंगे सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या होती है, क्या बताएंगे आप? क्या बताएंगे? एक होती है, दो होती है, तीन होती है, सबसे छोटी चार, पाँच, छः, सात, क्या होगा? सबसे छोटी भाज्य संख्या हमारा क्या होगा? सबसे छोटी भाज्य संख्या हमारा चार होगा। क्या होगा? चार। भूल के ये एक दो तीन नहीं बता दीजिएगा कि जो है सबसे पहला यही एक से स्टार्ट होता है तो हम जो है एक बता देंगे, नहीं। सबसे छोटी संख्या हमारी क्या होती है? फोर होती है। सबसे छोटी संख्या नहीं, सॉरी, सबसे छोटी भाज्य संख्या, सबसे छोटी भाज्य संख्या हमारी क्या होती है? चार होती है। अगर आप लोग से पूछे सबसे छोटी अभाज्य संख्या, क्या पूछे? अभाज्य संख्या। सबसे छोटी अभाज्य संख्या पूछें तो क्या बताएंगे आप? एक होगा? नहीं, सबसे छोटी अभाज्य संख्या हमारा एक नहीं होगा। सबसे छोटा हमारा अभाज्य संख्या दो होगा। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होगी? दो होगी। क्यों? क्योंकि हमारा बताया गया है एक और स्वयं को छोड़कर अन्य किसी संख्या से जो है अगर विभाजित नहीं होती है तो एक को तो छोड़ ही देना है, तो एक को क्यों लेंगे हम? हमारा सबसे छोटा जो है अभाज्य संख्या क्या होगा? दो होगा। समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम जानते हैं परिमेय संख्या के बारे में। परिमेय संख्या के बारे में भी आप लोग पिछले क्लास कक्षा में पढ़े होंगे। परिमेय संख्या क्या होता है आप लोग जो पढ़े होंगे, क्या पढ़े होंगे मैं बताता हूँ। ऐसी संख्याएं जो p बाई क्यू के रूप में लिखी जा सके, ऐसी संख्याएं जो p बाई क्यू के रूप में लिखी जा सकें, जहां जहां q is not equal to zero. ऐसी संख्याएं जो p बाई क्यू के रूप में लिखी जा सकें और जहां q का मान हमारा क्या ना हो, जीरो ना हो, ठीक है। तथा अगर हम आप लोग से कहें कि सिक्सटीन अपॉइंट ट्वेंटी क्या यह परिमेय संख्या है? आप लोग इसे परिमेय संख्या कहेंगे, लेकिन नहीं, जब तक हम क्या करेंगे इसको हम जो है काट करके छोटा नहीं करेंगे, सरलतम रूप, एकदम निम्नतम रूप कि उसको और भी जो हम छोटा न कर सकें, वो हमारा क्या होता है, परिमेय संख्या होता है। ये भी हमारा एक तरह से परिमेय संख्या है, लेकिन डिफिनीशन के अनुसार अगर इसको हम लिखें फोर और ये हो जाएगा फाइव, यानी फोर अपॉन फाइव, ये हमारा रियल में क्या है, परिमेय संख्या, क्योंकि इन दोनों क्या है हमारे पूर्णांक भी हैं और अभाज्य संख्याएं भी हैं। आज ये बात समझ में? तो आप लोग जो है आज पढ़े प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य, अभाज्य, परिमेय और अपरिमेय। परिमेय और अपरिमेय का एक और डिफिनीशन होता है, जैसे मान लीजिए 0.5 या 0.5 पे बार या 0.3413 ऐसे डॉट डॉट वन इनफाइनाइट टाइम तक, या 0.333 ऐसे करके, ठीक है। इन सबको हम कैसे बताएंगे कि ये परिमेय है कि अपरिमेय है, ठीक है। तो इसको हम जो है क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि जो है परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या इसमें कैसे पता करेंगे, जो कि हमारा टर्मिनेटिंग और non terminating, repeating and non repeating number होता है, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। चलिए, आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।